Hello students, uh, today we will study about the digestive system of Scoliodon. थोड़ा तो मैंने लास्ट लेक्चर में भी इसके बारे में आपको बताया था, बट अभी आपको थोड़ा सा और अच्छे से इसके फिगर्स पे ध्यान दीजिए कि आपको डाइजेस्टिव सिस्टम डिस्क्राइब करने के लिए अगर लॉन्ग क्वेश्चन में आता है सो आपको पहले एलिमेंट्री कनाल डिस्क्राइब करना होगा, then, uh, उसके ग्लैंड्स के बारे में बताना होगा, उसके बाद डाइजेशन की जो फिजियोलॉजी है उसके बारे में डिस्क्राइब करना होगा, प्लस, फिजियोलॉजी में ही आपको उसकी फीडिंग हैबिट भी बतानी होगी। तो ये सारी चीज़ें आ जाती हैं, किस तरह से डाइजेस्टिव सिस्टम उसका वर्क कर रहा है। तो आप यहाँ पर फिगर में देख रहे हो, सारे लेबल्स इंपॉर्टेंट नहीं है, जो अंडरलाइन किया हुआ है उस पर आप ध्यान दीजिए। लाइक एलिमेंट्री कनाल में सबसे पहले माउथ आ जाएगा, तो माउथ कैसा है, क्रिसेंटिक है, और वेंट्रल साइड में ये जो आपको व्यू दिख रहा है that is from the ventral side, okay. तो क्रिसेंटिक माउथ, इसके अलावा पिट ऑफ स्पाइरिकल, तो स्पाइरिकल के बारे में मैंने इसके पहले भी आपको बताया है कि ये रेस्पिरेशन में हेल्प करता है, बट चूंकि फैरिंजियल रीजन में ये प्रेजेंट है इसकी ओपनिंग, that is why यहाँ भी आपको मेंशन करना होगा, okay. So spiracle, pit of spiracle आपको छोटा सा दिख रहा है जो कि गिल स्लिट्स के जस्ट एंटीरियर साइड में है, ओके। तो गिल स्लिट्स आपको फेरेंजियल रीजन में one to five internal gill pouches के फॉर्म में नज़र आ रहे हैं। Then उसके बाद, उसके बाद फेरिंग्स के जस्ट बाद वाला रीजन क्या है, ईसोफेगस। सो ईसोफेजियल वाल्व लगा होता है ईसोफेगस में, और उस वाल्व के थ्रू अगर एनिमल अंदर एंटर किया तो वो वापस फिर बाहर ना निकल पाए, इसके लिए ये वाल्व लगा होता है। तो जैसे ही, आ, एनिमल अंदर एंटर कर जाता है या प्रे या फूड, then उसके बाद ये वॉल्व जो है थोड़ी नैरो हो जाती है या क्लोज टाइप में हो जाती है, so that animal expel out ना हो पाए। इसके अलावा आप देखिए ईसोफेगस के बाद स्टमक है। अच्छा, ईसोफेगस की मेम्ब्रेन पूरी आपको कैसी दिख रही है, मेम्ब्रेनस है, है ना, म्यूकस मेम्ब्रेन, लॉन्गिट्यूडिनल फोल्ड्स उसमें होते हैं, ठीक है। Then उसके बाद स्टमक की बात की जाए तो स्टमक जो है जे शेप में होता है और उसके दो पार्ट्स होते हैं, cardiac stomach and pyloric stomach. तो आपको इस फिगर में दिख रहा है कार्डियक स्टमक दिख रहा है एंड then pyloric, मतलब जे का जो एंड वाला पोर्शन है उधर तक जा रहा है पूरा पाइलोरिक स्टमक का, है ना, हार्ट की साइड वाला कार्डियक स्टमक। सो पहला वाला पार्ट जो होगा that is cardiac stomach होगा। Then उसके बाद डिस्टल रीजन में क्या होगा, पाइलोरिक स्टमक। उसी जगह पे आपको कुछ ग्लैंड्स भी दिख रहे हैं, लेकिन पहले हम इसको कंप्लीट कर लेते हैं, ग्लैंड्स पे बाद में आएंगे। स्टमक के बाद अब देखिए then आगे कंटिन्यू कर रहा है, इंटेस्टाइन में। सो, इंटेस्टाइन की वॉल देखिए ये ट्विस्टेड फॉर्म में है, जैसे कपड़े को निचोड़ते हैं उस तरह का ट्विस्टेड फॉर्म में ये इंटेस्टाइन दिख रहा है। और इंटेस्टाइन के का एंड पार्ट जो होता है, last part, that is the rectum. And rectum के बाद आपको कुछ और चीज़ें, मतलब क्लोएका प्रेजेंट होता है, है ना। सो क्लोएकल रीजन आप दिखाओगे, उस क्लोएका में तीन ओपनिंग्स होती हैं। तो आपको एलिमेंट्री कैनाल रेक्टम तक डिस्क्राइब करना है। देन उसके बाद आप ग्लैंड्स पे आ जाइए, ये सारी चीज़ें हो गई। ग्लैंड्स में लार्जेस्ट ग्लैंड इज लिवर। तो लिवर आपको सबसे एनलार्ज्ड फॉर्म में दिख रहा है और उस लिवर की वॉल में आपको मतलब एक राइट साइड वाला लोब है और एक लेफ्ट साइड वाला। राइट लोब में गॉल ब्लैडर प्रेजेंट है, तो उसकी वॉल में ये एम्बेडेड रहता है गॉल ब्लैडर, ठीक है। देखिए लेबल किया हुआ है। उसके बाद ऐसा इसका काम क्या होता है, लिवर से जो भी बाइल जूस सिक्रीट होता है वो गॉल ब्लैडर में स्टोर होता है, ठीक है। एंड then एक डक्ट, डक्ट के द्वारा वो ओपन होता है कहाँ पर, स्टमक में। आगे इसके अलावा पैंक्रियाज, पैंक्रियाज, ओके, पैंक्रियाज देखिए ये स्टमक जो जे शेप में स्टमक है उसके पास में पैंक्रियाज है। देन उसके बाद पैंक्रियाज के बाद मतलब दो ग्लैंड हो गए। इसके अलावा स्प्लीन एंड रेक्टल ग्लैंड, तो रेक्टल ग्लैंड तो आपको यहाँ दिख रहा है। स्प्लीन, स्प्लीन छुपा हुआ सा है, नहीं नज़र आ रहा है, इसमें लेबल नहीं किया हुआ है, ओके, कोई बात नहीं। सो मेनली स्प्लीन जो है वो प्रोटेक्शन के लिए होता है, है ना, क्योंकि प्रे जो है वो उसके साथ में कुछ बहुत सारे अगर इन्फेक्टेड है या कुछ है तो उसके साथ में बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी आते हैं। सो, आगे नेक्स्ट अब हम कंटिन्यू करेंगे, इसके बाद कैसे हम इसको डिस्क्राइब करेंगे। सो, सबसे पहले Digestive system of Scoliodon में आपको एलिमेंट्री कनाल के बारे में बताना है, जिसमें mouth, buccal cavity, teeth, then उसके बाद आपका फैरिंग्स आ जाएगा, मतलब माउथ में ये सारी चीज़ें आ जाएंगी, मतलब बक्कल कैविटी में टीथ और टीथ में होमोडोंट, यानी कि ऑब्लिक होते हैं, होमोडोंट टीथ जो होते हैं वो ऑब्लिक होते हैं। इसके अलावा पॉलीफ्योडोंट, तो ये दो तरह के टीथ हो जाते हैं, दो रोज में होंगे। Then pharynx, then oesophagus, then stomach and then intestine. तो एज सच आप देखिए इंटेस्टाइन पे हम आ जाते हैं सीधा, क्योंकि इसके पहले हमने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है। क्या बताया हुआ है, किस चीज़ के बारे में, ये लास्ट लेक्चर में हमने बता दिया था कि ट्विस्टेड फॉर्म में होता है इसका इंटेस्टाइन, ओके। तो इंटेस्टाइनल वॉल यानी कि स्क्रोल वॉल कहेंगे, ठीक है, स्क्रोल के फॉर्म में होता है। सो, इसका टी एस अपर पार्ट जो है that is T S transverse section है, और जो नीचे वाला पोर्शन है दैट इज एल एस यानी कि लॉन्गिट्यूडिनल सेक्शन। तो लॉन्गिट्यूडिनल सेक्शन अगर कट करके हम स्टडी करेंगे तो ऐसा दिखेगा, प्लेट्स के फॉर्म में दिखेगा, और अगर टी एस की स्टडी करेंगे तो वो स्पाइरल, अ, वॉल के रूप में दिखाई देगा। सो, इस फिगर में आपको, अ, टोटल मतलब Scoliodon का ही टी एस कट किया हुआ है। So this is the T S of Scoliodon through intestine. So you can see here the spinal cord और nerve cord, and then notochord, then dorsal aorta, and afterwards on the ventral side you can see the scroll valve. So that is, uh, spiral two and half times. So कैसे आप डिस्क्राइब करोगे इंटेस्टाइन को? So intestine don't have duodenum and ileum. So duodenum and ileum is absent in the intestine of Scoliodon. So intestine directly open into the rectum. So internal surface of intestine is greatly increased by the presence of longitudinal folds or scroll wall anti-clockwise. Anti-clockwise spiral, उल्टी तरफ को है ना, और टू एंड हाफ टाइम्स होगा। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर डाइजेस्टिव सिस्टम लॉन्ग में नहीं आता तो एटलीस्ट आपको शॉर्ट नोट में आ सकता है स्क्रोल वॉल्व के बारे में या इंटेस्टाइन के बारे में लिखने के लिए। सो, um, ध्यान रखिएगा, it, it is very important. Then, uh, anti-clockwise spiral of two and half times, okay. Then it may increase the, क्या इसका सिग्निफिकेंस है, इस स्क्रोल वॉल्व का क्या सिग्निफिकेंस है? So it increases the absorptive surface and also checks the rapid passage of food through intestine. तो इस तरह से आप देख रहे हो कि इंटेस्टाइन में ये जो इसका जो एब्जॉर्प्टिव सरफेस होता है उसको, आ, इंक्रीज करने में या बढ़ाने में, ताकि एब्जॉर्प्शन ज़्यादा से ज़्यादा हो, ओके। एंड इसके अलावा ये जो, आ, पैसेज होता है, फूड का पैसेज जो होता है इंटेस्टाइन के थ्रू, उसको भी, आ, आ, एक तरह से रोकने का काम करता है। तो ट्विस्टेड फॉर्म में मतलब उसी में एनिमल जो है वो एक तरह से, आ, ट्विस्ट हो गया और ज़्यादा से ज़्यादा उसको लेयर मिल रही है एब्जॉर्प्शन के लिए, है ना। Then Finally intestine opens into the rectum. Okay, so last part rectum हो गया एलिमेंट्री कनाल का and it opens into cloaca. Rectum कहाँ ओपन हो रहा है? क्लोएका में। And receive the opening of rectal gland. तो आपको स्टार्टिंग में ये आप देख लीजिए, एक बार फिर से आपको दिखा देती हूँ ये फिगर। और इसमें देखिए ये rectal gland, you can see here near rectum, you can see the rectal gland, red colour से अंडरलाइन किया हुआ है रेक्टल ग्लैंड। और ये देखिए क्लोएका में ओपन हो रहा है रेक्टल ग्लैंड। ओके, इसके अलावा यूरिनरी क्लोएका में और भी ओपनिंग्स होती है, यूरिनरी पेपला की एंड ओपनिंग ऑफ यूटरस, ये तीनों ही चीज़ें यहाँ पर ओपन होते हैं। आ, और रेक्टम तो ओपन होता ही है, रेक्टम यानी कि एनस, आप एनस भी कह सकते हो। तो क्लोएका में ये तीनों चीज़ों की ओपनिंग एक साथ एक ही जगह पे होती है। सो नेक्स्ट आगे कंटिन्यू करते हैं। आ, ये हो गया पूरा टोटल एलिमेंट्री कनाल के बारे में। Okay, now come to know about the digestive glands. अब डाइजेस्टिव ग्लैंड्स टोटल फोर होते हैं, ठीक है। अब इन चारों में से पहला है लिवर, दूसरा है पैंक्रियास, तीसरा स्प्लीन एंड चौथा सीकल और रेक्टल ग्लैंड। तो रेक्टल ग्लैंड अभी हमने दिखाया भी था आपको, रेक्टम के एंड में होता है और इसकी ओपनिंग क्लोएका में होती है। So first of all liver. Okay, so liver is two lobed और bilobed. In right lobe anterior portion, in the right lobe's anterior portion a V-shaped gallbladder is embedded. तो ये भी हमने आपको फिगर में दिखाया था, V-shaped gallbladder present था राइट लोब में, which stores the bile secreted by liver. Gallbladder opens into a bile duct which runs backward and open into the intestine. So आप देख सकते हो कि ये जो बाइल डक्ट है ये पीछे की ओर को होकर के ओपन हो रहा है इंटेस्टाइन में। सेकेंड ग्लैंड पे आ जाइए अब आप, pancreas. It is a compact bilobed gland situated between the two limbs of the stomach. Okay, so stomach की जो टू लिम्स हैं उनके बीच में ये प्रेजेंट होता है। Dorsal lobe running to cardiac stomach and ventral lobe to the pyloric stomach. So इन दोनों के बीच में है तो डोर्सल लोब ऊपर की साइड यानी कि कार्डियक स्टमक की साइड होगा और वेंट्रल जो है वो पाइलोरिक स्टमक की साइड में होगा। The Pancreatic duct opens into the intestine. ये भी इंटेस्टाइन में ही ओपन हो रहा है, just opposite the aperture of the bile duct. तो जहाँ पर बाइल, बाइल भी इंटेस्टाइन में हो रहा है, लेकिन उसके जस्ट ऑपोजिट जो है पैंक्रियाटिक डक्ट का अपर्चर होता है और वो ओपन हो रहा है इंटेस्टाइन में ही। सो ये दोनों ही एक तरह से इंटेस्टाइन में ओपन हो रहे हैं। देन थर्ड नंबर पे है रेक्टल और caecal gland. It is in the form of a small diverticulum from the dorsal wall of the rectum. Its significance is doubtful, but it discharges a fluid into the intestinal lumen. The physiological effect of the fluid is unknown. तो एक तरह से ये जो सीकल ग्लैंड या रेक्टल ग्लैंड है, इससे बस इतना पता चला है कि कुछ एक तरीके का फ्लूइड डिस्चार्ज होता है इंटेस्टाइनल ल्यूमन में। इसके अलावा इसका और कोई सिग्निफिकेंस नहीं पता चल रहा, क्या इसका रोल है, that is unknown. Next four number पे स्प्लीन है। It is a large gland consisting of two lobes, the proximal lobe extending along the outer curvature of the cardiac stomach and the thin elongated distal lobe lying parallel to the pyloric stomach. तो स्प्लीन भी जैसे पैंक्रियाज की पोजीशन आपको बताई थी, उसी तरह से स्प्लीन की भी सेम उसी तरह से पोजीशन होगी। तो पीछे की ओर को होता है एलिमेंट्री कनाल के पीछे, सो इसके लोब्स होते हैं, सो दैट इज़ वाई उसमें फिगर में इसको रिप्रेजेंट नहीं किया गया है। तो आप चाहो तो स्प्लीन को ना भी डिस्क्राइब करो तो भी चलेगा। Then come to the next part of the digestive system. दो चीज़ें हो गई, पहली क्या थी alimentary canal, and then second number पे आपको क्या बताया मैंने, एलिमेंट्री कनाल के बाद डाइजेस्टिव ग्लैंड्स के बारे में बता दिया। अब थर्ड नंबर पे हम physiology of digestion of food में आ जाते हैं। So the prey is engulfed as such and passes down to the stomach unchanged. Unchanged का मतलब जिस तरह से प्रे को उसने कैच किया, कैप्चर किया, बिल्कुल उसी फॉर्म में वो माउथ से buccal cavity, then oesophagus, then उसके बाद ये कहाँ आ जा रहा है, स्टमक में। बिल्कुल जिस कंडीशन में प्रे को कैप्चर किया गया था उसी कंडीशन में स्टमक तक आ गया। There is no any change in the food और प्रे।
The mucus in the buccal cavity contains mucin which lubricates the food. तो जो बक्कल कैविटी में जो म्यूकस सिक्रीट हो रहा है उसमें म्यूसिन प्रेजेंट होता है। Mucin is a protein and, uh, इसका काम क्या है म्यूसिन का? ये जो प्रे है या फूड है उसको लुब्रिकेट, लुब्रिकेट करना यानी कि उसको स्मूथ, स्मूथली वो पास आउट हो जाए। Okay, so that is why lubrication हो जाता है उसका। The mucous membrane of the stomach secretes the gastric juice. अब इसके बाद स्टमक में अनचेंज्ड फॉर्म में जो एनिमल या फूड या फिर प्रे पड़ा हुआ है, सो स्टमक की वॉल कैसी होती है, उसकी जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है उससे गैस्ट्रिक जूस का सिक्रीशन होता है। अब ये गैस्ट्रिक जूस में क्या-क्या चीज़ें होंगी? So gastric juice which contains hydrochloric acid and pepsin. Pepsin protein है, okay. The hydrochloric acid serves as, अब देखिए हाइड्रोक्लोरिक एसिड का क्या फंक्शन है, क्या काम है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड क्या करेगा? तो एसिडिक होता है ये, तो एक तरह का एसिड है, है ना। सो पहला इसका सिग्निफिकेंस है to destroy the bacteria coming along with the food. Second number पे to avoid the contamination of stored food. भाई बहुत दिनों तक अगर रखा हुआ है, पड़ा हुआ है, तो कंटामिनेट भी तो हो जाएगा ना, तो एच सी एल उसको कंटामिनेट होने नहीं देता है। Then to activate the inactive proenzyme pepsino-, pepsinogen into active enzyme pepsin. So pepsinogen को पेप्सिन में कन्वर्ट करता है, जिसमें से कि पेप्सिनोजन प्रोएंजाइम है और वो इनएक्टिव फॉर्म में होता है, जबकि पेप्सिन एक्टिव फॉर्म में होता है। देन फाइनली, uh, लास्ट इसका सिग्निफिकेंस है to activate the hard parts of the prey. Activate का मतलब क्या है? हार्ड पार्ट्स को सॉफ्ट करना। सो, जो फूड है उसको, उसके जो हार्ड पार्ट्स होते हैं उनको भी तो डाइजेशन में हेल्प हो, अ, मतलब डाइजेशन चाहिए, उसको भी तो डाइजेस्ट होना चाहिए, तो हार्ड पार्ट ईजिली डाइजेस्ट नहीं होते। सो एच सी एल क्या करता है, उसको सॉफ्ट कर देता है इस तरह के हार्ड पार्ट्स को, and then that may also be able to digest. Now अब हम आते हैं पेप्सिन पे, ठीक है। सो पेप्सिन का क्या काम है? The pepsin converts proteinaceous part of the food into syntonin, S Y N T O N I N, syntonin. तो अब पहले तो आपने देखा कि इनएक्टिव फॉर्म पेप्सिनोजन पेप्सिन में कन्वर्ट हुआ, ओके। देन उसके बाद आप क्या देख रहे हो कि ये जो पेप्सिन है ये, आ, प्रोटीनेसियस पार्ट होता है, है ना। तो ये जितने भी फूड के या प्रे के प्रोटीनेसियस पार्ट होते हैं उनको सिंटोनिन में कन्वर्ट करने का काम करता है पेप्सिन, है। सिंटोनिन के अलावा प्रोटीएजेस एंड पेप्टोन्स, तो ये इन तीन चीज़ों में जितने भी प्रोटीनेसियस पार्ट होते हैं प्रे के या फूड के, वो कन्वर्ट हो जाते हैं syntonin, proteases and peptones, peptones में with the help of pepsin. The pyloric stomach and scroll valve activate the pancreas. अब pyloric stomach and scroll valve जो इंटेस्टाइन की होती है उसका काम क्या होता है, वो पैंक्रियाज को एक्टिवेट कर देते हैं। And the bile and pancreatic juice mix with the food in the intestine. अब इंटेस्टाइन में बाइल और पैंक्रियाटिक जूस दोनों मिक्स हो जा रहे हैं फूड में। The bile juice is alkaline in nature. अब जो बाइल जूस है वो उसका नेचर अल्कलाइन होता है, एसिडिक नहीं होता है। So it contains no digestive ferment but prepares the food for the action of pancreatic juice. तो ये जो बाइल जूस की एल्कलिनिटी होती है वो हेल्प कर रही है फूड की प्रोसेसिंग में एक तरह से for the action of pancreatic juice. It makes the food alkaline and activates the inactive proenzymes of the pancreatic juice into the active enzymes. तो उसी तरह से जैसे ऊपर बताया था वैसे इनएक्टिव को एक्टिव एंजाइम्स में कन्वर्ट करना ये, um, bile juice and pancreatic juice का काम है। Then इसके अलावा पैंक्रियाटिक जूस में और क्या-क्या चीज़ें होती हैं? पहला ट्रिप्सिनोजन। ट्रिप्सिनोजन क्या करेगा? सो पैंक्रियाज में जो ट्रिप्सिनोजन प्रेजेंट होता है पैंक्रियाटिक जूस में, it digest the remaining protein. अब जितने और बचे हुए प्रोटीन होते हैं उनको डाइजेस्ट करने का काम ट्रिप्सिनोजन कर रहा है। Then second number पे इमाइलोप्सिन भी है। तो amylopsin of pancreatic juice splits starch. Amylopsin का काम क्या है? स्टार्च को तोड़ना या स्प्लिट करना। So it splits starch into carbohydrates. तो सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स में स्टार्च को स्प्लिट करने का काम एमाइलोप्सिन के द्वारा होता है, जो कि पैंक्रियाटिक जूस में प्रेजेंट होता है। इसके अलावा <coughs> लाइपेज भी प्रेजेंट होता है। ये सारे एंजाइम्स हैं। ओके, सो लाइपेज में acts upon the fat. So फैटी एसिड में कन्वर्ट कर देगा। फैट को, fat will be converted into fatty acids in the presence of lipase enzyme. And finally the digested food is absorbed into the blood capillaries, spreading, uh, extensively over the intestine and scroll valve. So इस तरह से जो फूड का डाइजेशन है वो इंटेस्टाइनल वॉल में, इंटेस्टाइन की जो स्क्रोल वॉल्व है उसमें धीरे धीरे करके आ, आ, उसकी एब्जॉर्प्टिव सरफेस तो आपको बता ही दिया कि बहुत ज़्यादा होती है, तो एब्जॉर्प्शन होता है और वहीं पर ब्लड कैपिलरीज का नेटवर्क फैला हुआ होता है, है ना, बहुत ज़्यादा फैला हुआ सा होता है। आप लोग वैसे भी फिजियोलॉजी भी डाइजेशन की पढ़े होंगे तो उसमें भी आपको बताया जाता होगा कि जो इंटेस्टाइनल वॉल होता है या उसकी विलाई होती है वहाँ पर ब्लड कैपिलरीज का नेटवर्क होता है। तो इस तरह से जो न्यूट्रिशन होता है वो ब्लड के थ्रू पूरी बॉडी में पहुँच जाता है। सो न्यूट्रिएंट्स मिलता है, उससे एनर्जी मिलती है, है ना। So as such this is all about the digestive system of Scoliodon. Thank you so much.